कि मामा मामा मुझे अभी शादी नहीं करनी है शादी नहीं करनी है नहीं ओ ऐसे नहीं घबराते ओ दुनिया में सब बिमारियों का इलाज है बड़े बड़े डॉक्टर बैठे वे दिल्ली में और सुन दूद के साथ चार दिन शीला जित खाएगा उस बात नहीं है ओ तो क्या बात है फिर मामा मुझे अभी नौकरी भी नी गधे मुझे दिल्ली जाकर 1080 करनी है हें अर ये तो कर ले न बात भेए शादी नी करनी, शादी नी करनी, ओ हमने नी की शादी, भगवान रामचंदर जी और सिता जी ने नी की शादी, रावण और मंदोद्री ने नी की शादी, ओ कि शंजी माराज की सोला आजार राणिया थी, ओ तो फिर मेरे घर में हनुमान जी की मूर्ति क्यों लगए, ओ चु मटन अच्छा बناती है। मटन अच्छा बनाती है। और क्या चीकें? बर्तन भी दोएगी। बर्तन धोएगी। चूला चॉका करेगी। पोचा धोएगी। तेरे कपड़े धोएगी। तु दफसर जाएगा र ना। तो तेरे को टिफिन बना के देगी, दफतर से जब वापस आएगा ना, तेरे पैर दबाएगी, हाथ दबाएगी, ओ, और क्या चीए तुझे? तो फिर तो मैं आराम से लिख भी पाऊंगा? ओ, जिन्दगी भर लिखता रही हो, पर तुने तो रटल गा रखी है, शाधी नी करनी, शाधी नी करनी मामा जी, योजे कुना सी बात हो गई झाल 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 सुनिये चाय पियोगे या कुछ और? हाँ, चाय पिलूँगा झाल हाँ, चाय पिलूँगा झाल आप मुझ से शादी करके खुश नहीं हूँ क्या? नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है जब से घर आई हूँ, मुझे ठीक से देखा भी नहीं एक बार वो, तुम इतनी सुन्दर हो ना, मुझे डर लगता है आपके लिए हूँ मैं, मुझ से क्या डर ना? झाल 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 आपके शेहर में पहली मरतबा हजिर हुआ हूँ लिहाजा जोके सुना के जाँगा आपके लिए ताजा तरीन होगा अज़रात शेहर कहने से पहले एक कजात पेश कर रहा हूँ अरे भाईया उनको हिंदी आती यार्मन इंग्लिश बोल दी आज सुपरियेगा दिमाग मत खाइएगा आज यार्मन पहली मरतबाद मोका मिला आगे वाली परसेशन निकाल के जाओगा मैं धन्यवाद जी तेरे शेहर का मौसम तेरे शेहर का मौसम बहुत तो हाना लगे गर में एक शांस वरालू कहीं तुम्हें बुरा ना लाप लेकरा दिया तुम्हें अरे यार्म इतनी लागा रात हो गई है अब लौट चलते हैं तुम पाहल तो नहीं हो पता कितने कठें परिश्रम के बाद मुझे मौका मिला आज अरे तुम्हें मौका मिला यार्मन वो करना चाहते हैं आपके सहर के महान लेखाओक और कभी क्या नाम बता जाब राजा राम राजा राम राजा राम देव वाजनव और हंच दी को को अधिया आग आज मैं आज मैं आज मैं आपके सामने पेश करने दा रहा हूं कुछ पंक्तियां जो आपने सपनों वो सच करने के लिए दूसरे शहर जाते हैं उस ताले गहरे पामी से उस काले गहरे पानी से मोती बटोरने के लिए विचलित उस पंक ने दुबारा बोलता हुझा उस काले गहरे पानी से मोती बटोरने के लिए उस विचलित हंस ने अपने पंक फिलाए ऐसे जैसे पूरा आजमा निखचा करने की कोशिश में था वो कोशिश में था कि उड़ चले वहां जहां पानी पार दर्शी हो इतनी देर हो गई खाना गरम कोशिश में नियुक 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 सब ठीक तो है परिशान लग रहे हुआ सब सुनो देखो मैं तुम्हें सब सच बता देता हूं मेरे मन में कुछ और है किसी और को चाहते हूं हां नहीं वो नहीं मुझे यह नौकरी नहीं करनी है और ना इस शहर में रहना है मुझे दिल्ली जाना है हां लेखक बनने फिल्मों में नहीं नहीं दिल्ली में कहां फिल्में बनती हैं मैं वहां जाकर धिर सारे नौवल लिखूंगा आपने पहले क्यों नहीं बताया मुझे लगा तुम्हें भी हैसी आएगी नहीं यह तो बहुत अच्छी बात है आप जो करना चाहते हैं कीजिए मैं हमेशा आपके साथ हूं कि अहीं है राम बाबू बाटो चाह लाता हादा आजा अजह राजा बैट न है क्या हुआ बादा परिशान दिखाए लगता आपली कुछ आजके बनी नहीं है। नहीं नहीं, बन रही है। अरे घोडू, बन तो चाय भी रही है। पर तो यह बता कहानी की बात कुछ बनी के नहीं। चाचा, चाय तो बन गई। अब लाए? रिचे, मैंने तुझे कभी बताया नहीं.. हमारे एक बहुत दूर के रिष्टदार है, वो भी लेखक है, अच्छा, क्या नाम है उनका? नाम याद नहीं है, हम तो उसे छोटु बुलाया करते हैं, उसने मुझे एक बार बोला था, कि यह जो कहानी है न, यह इंसान के अंदर से निकलती है, मतलब उसके आसपास के महौल में होती है कहानी, इसलिए मैं कहता हूँ, गोडू, तु ज्यादा सोचे मतना, आख खोल के देख, कहानी तुझे मिलेगी, अपने आसपास ही कहीं, तेरे अंदर से निकलेगी कहानी, क्या समझा? नमस्कार भावी, पहचाना, महेश, हाँ, आईए, आईए, राम है, अरे महेश, आज तो चमक रेओ तुम, अरे, भावी से मिलना था ना, अच्छा, मिल लिए, हाँ, मिल लिए, चाय बनाओ, चाय रहने दीजे, थोड़ा, गैस की प्रोबलम है बहुत ज्यादा, ज्यादा तो लाए और दवाई तुम, हाँ, हाँ, लाए ना, यह है, हाँ, वो स्टूब मैंने सिंपे कर दिया है, जी, अच्छा, ये मिठाई हमारी तरफ से, तुम मरवाओगे यार, उसके से, अरे, मरवाओगे, छोड़, चान्द का टुकड़ा मिल गया है, हाँ, असुन, इसके पैसे में तुछ से लूँगा, अरे यार, तुम फिर वही कंजूस रहे न, हमेशा, पाइटी मनेगी, चल, चल, बस हो गया, क्या, अभी तो जुन-जुनी में चड़ी, यार, तो घर जाके चड़ा ले न, जुन-जुनी, थोड़ा सा देव न, यार, अरे यार, तुम्हार अरे चाचा चोधरी, साबू, इस टाइब की बहुत बिक रही हैं, आज कल, यार, ये बच्चों की किताब हैं, सब किस्मत का खेले, यार, अरे, जिसकी साधी हो जाती ही न, उसकी किस्मत, ये, ये, टॉप पर, परवत पर पहुँच जाती है, समझ गा है, मतलब, मतलब ये कि मेरी पहचान का एक पबली सर मिला है, चाचा चोधरी टाइप का कुछ लिखवाना चाता है, तू जाके मिल ले उससे, कहन, पाज मही रहता है, और मेरा नाम बता देना, कहना महिज मत बोलना यार, मेरी इज़त है, महिज जी बोलना, समझे, जी महिज जी, मतन तयार है, आपको मीट पसंद आया ना, अरे, बहुत मज़ा आ गया, दिल खुश हो गया, आपको नहीं आता बना ना, अरे, आता है, एक बार हमने इसको बना के खिलाया था, मीट, अच्छा, और वो कैसा था, अरे, उसमें पानी कम था, मैंने एक बाल पानी डाल दिया, उसमें, और मतन मेरी मा ने मुझे बनाना सिखाया था, खड़ा मसाला जाता है, गरम मसाला, तमातर, प्यास, और प्यास जितना अच्छा बूने गे ना, उतना अच्छा मतन बनेगा, अरे, वा, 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 जी, कहिए, महिज जी ने बूला था आपसे बात करने के लिए, तो आप ये पढ़ लेते, दिखिए मैं भी बहुत बेजी हूं, आप बाहर जाकर पता लिख वा दिए, मैं आपको बूला नूगा बात में, कब तक हूँ आप पता लिखवाद जी मैं आपको अपने बुलवाने को आते कृष्णा जी नमस्ते अरे नमस्कार जी चलो जी हो गया आपका पर भते कि ईंसटे कि और बस ज्ली जाने के सोच रहा हूँ वह leftover पहुण नौल चुप孃 अरे यह षी वह तोड़ा जल्दी कर दो मुझे ऑफिस जाना है आपको पता है मौले में क्या हो राज क्या कुछ पता ही नहीं है आपको क्या है अरे उसके साथ फेरों के साथ भाग गए मतलब अरे उसकी बीवी भागी परा है वर्द के साथ संदर भी रखना तो गुना है संदर ठूस की जी पूरे मौले ने रथ उस पर हमज़े ना आप दूबे जी जो आपके जो ब्रांच बेनेजर आये थे उन्होंने भी आमसे कहा कि हमारे पास तो जो है क्रेडिट की लिमिट सर्फिशल उसके ओ आये आये रुगवती राम जी आ हाँ तो राजाराम जी आफिस में बैठ बैठ कर कितनी कहानिया लिख दा लिया आपने दूबे जी पता है मैंने इससे भी फाइल मोगवाई अकाउंट्स की वाज़े मैंने खोल की देखी ना तो उसमें से पता क्या निकला पढ़के सुनाओ मैं आपको मन की विलोचना गीता के मन की विलोचना समझना कठिन था परन्तु असम्भो नहीं यदि सुरेश एक बार उसकी बुजी आखों में देख लेता तो जान पाता कि गीता के मन में प्यार का सागर है उसके लिए सारा दिन उस खाट पर लेटे लेटे गीता उस नीम के पेड़ को निहारती रहती मनों उसे सुरेश में उसका दरपन दिखता हो आखिर सुरेश और वो उसी पेड़ पे लटक लटक कर लंबे हुए थे क्या करूं राजा राम में तुम्हारा गलती हो गई दुबारा नहीं होगा अगर अगली मारे गलती होई ना तो बैंक के में दरवाजे पर तुमको खड़ा करके तुम्हारे पिछवड़े पर लात मारूँगा मैं समझ गए अगर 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 नहीं अगर नहीं हुं तो उसी मेहनज से कमाते क्यों नहीं हो यहां बैंक में क्यों कर रहे हो गाम और अपनी बेज़दी का इतने ही तुम्हें शरम है लियाज है तो मन लगा कि करूं क्या करो जाओ रहे से खूल क्या रहा है जाँ सकते पीज़दी मत करो आए खूले इस मार खांग देखा आज में दूबिदी समझा रहा हूं आखे दिखा रहा है यह आज की दुनिया यह सर को देदो और आप सुनाइए साब यह आपके लिए राजयरा मिलने दिया इतनी जली है पालिए बात के अमें है आघान है संगी अगय使 says और चाहिए हांग तो घ्राम एव फारे से समय हा भी आजो करो γ्याओ लिए उन्रे ओंदी सया हरु लिए आपके। सुनो, अंदर चलो न, हाँ, सुन, दिमाग खराब हो गया तेरा, नौकरी छोड़ कर आ गया, कोई काम सोच समझ के नहीं कर सकता तू, कितने दिनों से सोच रहा था, तू तो जानता है, अरे तो ऐसी नौकरी छोड़ कर आ गया तू, अरे आप परेशान क्यों हो रहे हो, सही तू किया इनोंने, बात परेशानी की नहीं है, भावी अब करेगा, क्या, मैं काम करूंगी, मैं घर चलाओंगी, कडाय बनाएके कपड़े बहुत बिखते ही हाँ, नहीं, उसकी जुरत नहीं पड़ेगी, उससे पहले ही मैं कुछ कर लूँगा, क्या करेगा, राइटिंग यह तो अच्छी बात है, अच्छी क्या बात है भावी, राइटिंग में इसके पैसे देगा कौन, वो तेरी पैचानवाला है न, उसने बोला था, उसने बुलाया, अच्छा, हाँ, कब बुलाया, कल, मैं राजाराम वैश्नव, वो शिफशंकर जी से मिलना था, तो क्या लिखते हैं आप, किसे, कहानी, अपन्यास, मैं आपके पास छोड़के गया था, भाई, बिजी होने की वाईसे मैं पढ़ नहीं पाया, अब वैसे भी हम तो वस ये कुंजिया और गाईडी छापते हैं, आप तो पढ़े लिखे दिखते हो, मैं कहता हूँ ये सब अरे, कम्पिटीशन के लिए, टेस्ट पेपर वगरा दिखा करो, भी जी ने बताया था कि आप चाचा चौदरी जैसे कुछ चाप रहें, हाँ, चाचा चौदरी, इंसान के दिमाग को कम्प्यूटर से भी तेज चलाए, चाचा चौदरी गाई, मैं ये सब नहीं लिखता ह कोई बात नहीं, मैं चलता हूं, वैसे हमारा उफर खुला है आपके दिए, शुक्रिया, शुक्रिया झालए fist, की जाचा चौदरी, इंसान के दिमार श्लीतोरत चौदरी जयर श्रिवता हूं, जलता ही दोता है कि अधिए जाएंगे कुछ लेख के जाएंगे कुछ देख के जाएंगे मरे कृष्णा बड़ा खुश्या क्या हुआ आप तो नहीं बन गया कि अधिए अधिए प्रफी नज़ा है देख क्रिशन ये तो बता हुआ क्या ब्राइब दो लुक्राइब किया शबून कि रुख कला अब जो है कि अरे दो एक ने हमें तो वह पहरा हैंगे शुष्णा जए तो वाके वाड़ी खुची गीबाता लेकिन हॉले हॉले। भाई साथ, ये प्रोहित पॉब्लिकेशन कहां पड़ेगा? हम ये प्रोहित बोलिये तो आप भी कुंजी और गाइड चापते हैं? पहले हम भी steady material ही चापते थे लेकिन जब से ये novel बगारे demand में आया तो हमने भी चापना शुरू कर दिया तो इससे पहले भी आपने novel चापे हैं? लेखक सहाब, लगता है आप सिर्फ लिखते हैं, पढ़ते बिलकुल नहीं हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हमारे दो novel बच्चन की फिल्म से भी ज़्यादा हिट रहे हैं पहला मा के हत्यारे और दूसरा कुत्ते का बाल कुत्ते का बाल? आपने पढ़ा नहीं? नमस्ते बेटा, असली साहितिक रचनाए हैं राइटर ने क्या लिखा है माहा कसम, जान डाल दिया उसमें पढ़िये, तब आपको पता लगेगा कि ये novel हिट के हुआ था इसलिए अब तीसरा भी छाप रहे हैं उसका क्या टाइटल है? उसका टाइटल है, आप तुझे काट खाऊं, कैसा है? अच्छा है, और इसे लिख कौन रहा है? लेखा कि इसका कुत्ते का बाल जब से हिट हुआ, तो निकल लिया बंबे को कहरा फिल्म लिखूंगा मैंने कहा धक्के घाएगा सुनने में आया कि धक्का खारा भॉमे में साला आएगा, गलत आदमी को चांज दे दिया था चलो, हम अपने साले साब से मिलवाते हैं ओए गरगर, कितना टाइम दर आएगा वामखौर यहां बैटे बैटे पुर्सी करम होगी है मेरी जल्दी किताब ले क्या यहां हर तीसरा आदमी राइटर है अरे ओ कुकरेत्ती मेरे जाते ही तू रासी फल देखने लगता है मेरी रासी क्यों खराब कर रहा है काम कर ले, एकाम कर ले अरे यो आपस आ गई बड़ा मुस्कुरा रहा तू ठीके ठीके यहां बात्ती हमारे साले साब यह नौल चापने काईटिया ही नहीं का था बहुत पड़े लिखे हैं अंगरे जी भी जानते हैं अलो, मैसल भाती ग्रजुड़ेज लिखे हैं तो राषनकार तेना आपस आपने लिख़से हैं क्या नाम बता है अपना? अंस mí जी मैंने आपसे बताया थाना कि आफिका थारा काम है रही देखते हैं कौशी के एप छ्पनी चेए टाइटल क्या होना चाहिए, कहानी क्या होनी चाहिए, क्या चीज छपनी है, क्या चीज नहीं छपनी है, सब यह देखते हैं, तो इनको अपनी कहानी सुनाओ, अगर जच जाएगी, तो ठाख देंगे, आप एक काम कीजिए, अपना नौवल छोड़ जाएगे, और अगले ठेक है, गरे ठेक कराई, फा नफेटल दर, वट, अज़। व्हर। अपने काम कोरा मुआ है, एक क्या खेवर और लिख़ते हैं, तो आट गर्टक्ञाशा है, वट, शुज। प्रूर्ट, गर्टने तो, अबर्ट, प्रट, सुटने प्रूएट, टो प्रट, वटने नवट कहानी ओक लेस्ट पूट इड़ एंगो लेटर टाइप हो गया? कितना और टाइम लगाया? अक्पार लिकर आए क्या? करो दिंदी गो कप्ता गों? नेक्स वीक झाल इन किताबों का इसाब बनाकर मेरी टेबल पर बचा दो, ठीक है? कहिए वो आपको किताब दी थी पढ़ने के लिए कुन से किताब? वो पिछले हफ्ते आया था मैं कुछ कमी रही? कमी नहीं है, कुछ था ही नहीं उसमें लग आपती स्टोरी में न सर्था न पाऊं आज किती फिल्में देखते हैं? टालक सुनते हैं? कुछ एंग्री यंग्मन टाइप होना चीए समझने हैं? पर मेरी कहानी में तो लड़की थी तो एंग्री यंग्मन कैसे डालू? कुछ मसाला डाल जो इसमें मसाला मतलब? मसाला भी मैं ही बता हूँगा तो मैं राइटर नी में जाऊँगा चाहिए, कुछ मसाला डाल लिखके लगे अच्छा, रेनो? ये, ये मसाला क्या होता? अरे भई आसम की चाहे की पत्तियों के साथ कुछ जड़ी बुटी वगारा लॉंग विलाइची अध्रक घरम रगता है घरम? अरे भई शरीर को घरम रगता है आप चाहे पीजिए ये ही डिक्कत क्या हुआ? यार इसमें मसाला डालो यार मेरे भाई डालो मसाला नमस्कार ये मसाला है मसाला है ये मसाला है? तुम्हारी जिंदगी ये मसाला है मैं तो बस पे मसाले जिंदगी जी रहा हूं ये मसाला लेके जा सकते हम? हाँ जाओ आज चले क्या खाना खाने? तो चलो गर पे भावी ने घिया बनाए अच्छा आज और तो और तुम आज हमारे घर पे रुख जा न हाँ हाँ वैसी रुखेंगे जैसे जैसे पहले रुखते थे खाते थे खाना आपन लोग है न अच्छा कुछ थोड़ा सा वो ले ले कुछ पीने के लिए नहीं तुम घर पे मत रुखो हाँ हाँ घर पे नहीं रुखेंगे खालेंगे खाके निकल जाएंगे है ना नहीं तुम खाना वीज़ो है बस्टे आइंड पे खालो हमें काम करने के लिए शांति और एकागरता की जूरत है तुय दोस्टी पे तुमारी तुम जाओगे मैं चला अपनी गली मैं इस गली से नहीं जाओगा तुम इस गली से नहीं जाओगे से यह ले जा झाल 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 क्यों बड़कुरदार कैसी लगी परोसन मसालेदार है रेश में शिर्मा क्यों रहा है रेश में तो बुराई थोड़ी ना है यही तो है असली मसाला जुन्दगी का खर में चलता हूं उदेर हो रही है झाल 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 शैला हाँ यही नाम था उस्टूशन टीचर का मैं जब भी उसे देखता मेरी कामनाओं के सैंकडों नाग फन फिलाए खड़े हो जाते और क्यों नहूं शैला का कोरे कागस की भाती श्वेत बदानाम अंतरिद भी तो करता था कि कोई अपनी कलम से उस पे कामुक कविता लिख दे जबकि उसका खुद का पती शायद अब तक दस्तकत भी नहीं कर पाया था आज सही मौका मिल गया था मुझे एक तो उसका पती घर पे नहीं था और उपर से शैला के कमरे की खिड़की का खुला परदा मुझे आमंतरित कर रहा था मैं उस खुली खिड़की से अभी अभी नहा कर आई शैला के एक एक अंग का बड़ी बारीकी से निरिक्षण कर रहा था कि आचानक उसकी आवाज न मुझे बुरी तरह से चौका दिया क्या चाहिए रा कि लिखावट का एक एक हर्फ पढ़ने का बड़े करीब से मौका मिल गया था मैं किताब की ओड़ से कथे बलाउज में लिप्टे शैला के उतार चड़ाव देखी रहा था अरसुन कि उसने मेरी चोरी पकड़ ली जरही हुक्समन कर दे मैं किसी कुशल परवतरोही की भाती पहाडों की सैर पर निकल पड़ा था और शैला इस स्यात्रा में मेरा भरपूर साथ दे रही थी शैला को छूते ही मेरी कामनाओ के नाग भूंकारने लगे थे उसने मुझे बाहों में लेकर आग में घी डालने का काम कर दिया था बस फिर क्या था कूद पड़ा मैं उस खाई में मैं और शैला पूरी तरह से भीग चुके थे और इस तरह से बरसे मुझे पे यौवन की पहली बरसाथ पकड़ो यार हम अभी आते हैं भारती जी आपने बोला था ना मसाला डालने के लिए मैंने पूरा डबबा डाल दिया भारती यहां मत पढ़ना सब गड़बर हो जाएगा राम जी यह क्या लिखाया आपने मसाला तो ठीक है लेकिन यह हिंदुस्तान है यहां यह सब नहीं चलता क्योंकि लोग छापते नहीं है खरीदने वाले तो भरे पड़े हैं कौन खरीदेगा हरो आदमी जिसके अंदर फिलिंग्स है हैपी, साड, एंगरी क्यों भारती जी है ना मसाले डार मतलब छाप तो दें लेकिन पब्लिकेशन का नाम खराब होगा तो तो मट डालिये नाम किसी का भी नाम मट डालिये जैसी जैसी एक काम करते हैं तीन सो कॉपी चपा देते हैं क्वालिटी भी लो है और कितने उतारते हैं देखते हैं पब्लिक या रिस्पंस देती है मगर पैसे की बात अभी मत करना तो मेरी किताब चपेगी प्रणाम पंटी जैसी प्रणाम कैसे हैं मैं तो ठीक हूँ वह हमारी बीए सिकंडर की कॉपी आई हान लीजे ना लीजे एक और खिताब है लोग है कौन सी अरे खास है यह जेखो नहीं आईए पलकर देखो एकदम नहीं है जुआ कर देखो प्रणाम पंटार आईए कर देखो जुआ प्रणाम जुआ राम धी क्या विखा है मार्केतम दिल से कह रहा हूँ कमाल मार्केत में डिमाढ की डिमाण है नाम है राजाराम तसरे हैं अप ऐसी टड़ा टढ लिखते जाएं और हम धड़ा-धड़ छापते जाते हैं मार्केत में धनिया बोना क्या बात थे नहीं जे जी जी लेकिन किताब करना कुछ अच्छा सा कुछ नाम सोच लेते हैं, तो नाम अभी बोला ना आwid गने बोला मस्त राम सब की जुबान पर एक ही नाम मस्तराम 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 रेनु अरे क्या कर रही हो तुम काम छोड़ो छोड़ो यलो जलेभी खाओ जलेभी खाओ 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 तुम्हें पता है आज मुझे पहली बार मेरी लिखने की वएसे पैसे मिलें पहली बार मुझे किसी ने पैसे देख को कि उसे मेरी लिखी वी कहा कानी पसंद आई किसे प्रोहिजी ने प्रोहिजी बोल रहे हैं कि वो मेरी कहानी चापेंगे कौन जी कहानी अरे वो छोड़ो तुम यह लो यह देखो मैं तुम्हेर ले साड़ी लाया हूं क्या हुआ अच्छी नहीं लगी इतनी महेंगी साड़ी करीदने की क्या जुरूरत थी घर के खर्चे के लिए पैसे चाहिए हमें और वैसे भी मैं पैनूंगी कब घर पर ही रहती हूं मैं प्रोहित जी ने मेरी कहानी चापी है ना मैं और कहानियां लिखूंगा और चापेंगे फिर मैं बहुत सारे पैसे कमाऊंगा फिर मैं तुम्हें गुपाने भी लेके जाऊंगा कहां वशिष्ट मनिकरन और हडिम्बा मंदर कांदी लाल जी नमस्ते राजाराम जी कहिए कैसे आना हुआ वो एक किलो गुड़ दे दिजिए अभी लो एक किलो गुड़ और कुछ बस कांदी लाल जी हां जी कहीं एक पैकेट नम्मर के ठाली दे दो पैकेट तो नहीं है खुला चलेगा कांदी लाल कामुक्ता के बगीचे का एक ऐसा व्रिक्ष था तो नहीं हुआ है यहां है यहां है कि मेरी तरद से आपको मुफ्त में शुक्रिया है कांदी लाल कामुक्ता के बगीचे का एक ऐसा व्रिक्ष था जिसकी सुडोल शाखाएं किसी नव्युफ्ती को देखते ही कामुक्ता का रस टपकाने लगती थी वो अक्सर उस बनिये की दुकान से नमक लेने आया करती थी जबकि बनिया उसके नमकीन यौवन से नमक की दो डलियां चुराने की फिराक में रहता था गुडिया ने यूँ तो जवानी के सोलवे वसंत में अभी कदम रखा ही था लेकिन उसका सुरीला वदन किसी ऐसे मध्धम राक की तरह था जिसके दो सुर अनयासी उंचे उड़ गए हो धीरे धीरे गुडिया को मुफ्त के लॉलिपॉप की आदत सी हो गई थी वो बनिया जो अपने लॉलिपॉप का धन गुडिया के यौवन बैंक में बरसो से संचित कर रहा था आज वो धन किसी बीमा पॉलिसी की तरह मैच्योर हो चुका था और बनिया इस मैच्योर पॉलिसी का पूरा फाइदा उठाने में कामयाब हो चुका था अब वो हर रोज गुडिया के यौवन रुपी बैंक से परम आनंद की पेंशन का भरपूर लाव उठा रहा था राजा राम जी आप वे कमाल के इसान हो अरभी लाट्य कांसे माल मसाला बनिये का लॉली पॉप हैं खानिया तो आसपास से निकलती हैं प्रोज जी मेरी आप से विनिती थी विनिती मत करो बोलो काम क्या है मैं कहरा था कि अगर आप मेरे एक दो अच्छे वाले नावल में भी छपा देते तो ओक्या राजा राम जी अगर अच्छे होते तो हम जरूर छपा देते हैं यह देखिए खास पर पर आपके लिए मेंगवाया दिली से पैसे रच करते हैं तो बस उंगली चाहिए और प्रणाम पंडित जी प्राम कैसे हैं वो मस्तराम का नए अडिशन है क्या है अरे अभी नहीं आया आने वाला है आएगा तो पक्का बताईएगा तुम्हें ही पहली प्रती दूंगा चलता हूँ पंडित प्रणाम जीते रहो जीते रहो एक मस्तराम जीते रहो क्या है यह सब चाचा अरे नहीं किताब वा बेटा तुम भी पढ़ते हो है सब भकवास मैं नहीं पढ़ता चाचा अरे तुन नहीं पढ़ते ही तो बर्खुरदार पढ़ा करो अगर जुंदगी का लिप उठाना तो पढ़ो इसे अरे चाचा मैं आपको बतलाइदे रहो हुए यह सब ठीक नहीं हो रहा है अरे हमारा देश कहां जा रहा है तरपकी कर रा बर्खुरदार दिखाई की दे रहा है का तुझे मैं बतलाए दे रहा हूँ चाचा, इस सब के खिलाफ हमें आवाज उठानी चाहिए, तुम्हें काम करो, एक बार जड़ा धंग से इस किताब को पढ़ लो, और भी बहुत कुछ उठ जाएगा, क्या समझे? आप तो समझदारी की बात कीजिए, आपको क्या हो गया इस उमर में? इसकी भी कोई उमर होती है क्या? सच कह रहा हूँ, एक बार जड़ा धंग से बैठ के पढ़ के लेख, बास बास, अच्छा, शुकरिया, अगर कुछ खराब हो गया ना, मैं तुम्हें ही पकड़ूँगा हाँ, पहले बता रहा हूँ मैं, पूरे पैसे दियें, महेश, महेश, हाँ, आजा, अरे आ रहा हूँ यार, घोड़े पर चड़ क्या है, क्या? नहीं, धक्का लगा के, हे, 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 स्कुटर, हाँ, किस से लिया बे, अरे नया खरीदा है, खरीदा है, कितने में, अरे दो जार पे नकट दी है, मुझे ले चलता में एक हजार में दिलबा देता है, अरे यार, तुने कर दी ना फिर वही बात, अच्छा बता क्यों आया है मेरे पास, अरे चलाना सिखा दे यार, हाँ, बेट्टा, आयाना में काम में, हाँ, हाँ, अभी अतल तुम में, हाँ, हाँ, अभी अतल तुम में, चलो, पहले चाए पियेंगे, हाँ, तो क्या लेंगे आज आप खाने में, मटन मनाऊ, आरे भावी मैं मनाता हूँ न, आप लोगों के लिए बड़िया मस्त, हैं, जब मैं स्कूटर से ला रहा हूँ, मुझसे बात मत किया करो तुम, समझ रही हो तुम, ठीक है, हाँ, पूरा बैलेंस भी गर जाता है, अच्छा, सब आपकी किताब देखना चाहते हैं, एक घर पर रख दो न, हाँ, देता हूँ न, दिल्ली से मंगवा के, चले, अब कुछी हो तुम, आपकी किया राम बाबू, नया स्कूटर, क्या बात है, भाई, आओ, आओ, राजरा, क्याचे हो, क्याचे हो, मरिया, सफीक तो है, हाँ, सफीक है, सब बढ़िया है, वो तो नजर आ रहा, अरे, हम तो पहले से जानते थे, उस तो बात है हमारे राम बाबू में, मैंने कहा निजा क्या, यह तो बताँ कि तुमने जो पिताब लिखी है, तो है इसके बारे में, वो एक लड़की के बारे दुखाए, वो भालो हाँ गे, रहे क्या चाचा तुम भी, इनोंने लिखी है, सुना देंगे जो, हाँ, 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 वड़का चाहला आता हूँ, हाँ, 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 इन्हें क्या हूँ, कुछ निए इसकी बीवी भाग गे, दिली में, पराय मर्ज के साथ तक, तक कुछ निए राधा kids ओixon का ढरिक्रिशार ही, मैं से लिखे पूंछ रहते हूँ, इस प्लाव बाड़ दिखा रुखता हूँ रपती जी, और सब लोग ना मुझ से पूछते रहते हैं, ती novel दिखाऊ, i.n. मैं उन्हें बता नि सकता की मैं मस्तराम लिखता हूँ मैं सोच रहा था कि अगर आप एक दू नावल चपा देते तो मुश्किल है राजराम जी चपाते हैं मैं जी अजी से बात करता हूँ शुक्रिया है अब जागे खुशी खुशी अपने करें तो मुझे एक बात बताओ मतलब यह राम बाबु ऐसा लिखते क्या है जो इतनी तरक्की कर रहे हैं स्कूटर ले लिया घर रंगवा दिया पता है रेनू के लिए हर मैने नहीं साड़ी लाते हैं राइटर है राइटर ऐसे कमाते हैं अच्छा तो तुम क्यों नहीं बंदे राइटर भाइसाब यह राजाराम वैशनव की मन की बिलोचनव यह लिज्या कितने हुआ एक रुपे पहले बंदे हैं जो यह किताब लेने आए पहली किताब जा रही है लो तुम्हारी मुराद पुरी हो गई अरे क्या कर रही हो पहली बार घर लाए है किताब हादो दो ना पता नहीं तुम्हें अच्छी लगेगी या नहीं जचा मुझे दाल में कुछ काला लगता है आपने कभी बढ़ा है उसका नोवल देखा भी है कभी देख किसी ने कहा है कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है इसलिए तो अपने दिमाग में ज़्यादा विचार मतलाया कर सोच मत ज़्यादा अगर जिंदगी में मस्त रहना है तो ये पढ़ मस्त राम ये प्यास का है ये तो हाँ हाँ पर मेरे लिए तो चिहास ही है और बताओ नौकरी कैसे चल रही है बढ़िया चल रही है बास पूझ रहा था तुझे अच्छा नोवल पढ़ा सुने टेड़ा अच्छा रहा था और कितने लिए अच्छा था अच्छा था यार मुझे तो बस ठीक ठाक ही लगा ठीक ठाक मतलब वो तुम शुरू और सब समझना अगे सब यार अच्छली में मुझे ना सर से निगली यह बात मतलब पूरा नोविल जो है समझ में नहीं आया तो मजाक कर रहे मायँ मैं सही कह रहा हूँ कसम खांक क्या एक्राक खां छलो खैर छोडोड तो मजाक लग रहे है पटाए किसम चोड़ोड बाति-खुरण갔 और उकात कि रही अधात की तो बात है पुकात की तो बात है कि छोटे लोग हो तुम हमें इसे छोटे ही रहोगे तुम कि चलो अपन शराब पीते हैं छोड़ो वह बात नोवा लोगा नहीं पीनि मुझे तुम्हेरे साथ इस शराब कि अगर कि कांग्रिश्मेशन आप पापा बनने वाले हैं कि अगर किस बात की मिठाई बांट रहे हुआ है अरे वाब बात बनने वाला हूँ अरे वाब अरे में खानू मुबार्यक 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 बेजर की बर्फी है यह सब में बाठ देना है मैं जाता हूँ तरक्की कर लिए तुम्हारे दोस्त ने तुम नहीं खा रहे हैं मिठाई सर वो मेरा दोस्त नहीं सर बड़ा आदमी हो गया है क्यों बाई ऐसा क्या कर लिए उसने उपन्यास तो हमने भी पढ़ा उसमें तो कुछ ऐसा नहीं है है मतलब मैं समझने पाए सर अब उपन्यास पड़ोगे ना तो सब कुछ समझ माँ जाएगा तो मेरी तरफ से नहीं सर वो उसने दिया ने लीजिये ना खाईये अब रहने दीजिये सर अले ले लीजिये ना है सफेद सकर्ट से बाहर जहाकती नर्स की दूट से भी ज्यादा उजली टांगें जब धीरे धीरे सीडियों पर पड़ रही थी तो ऐसा लग रहा था कोई अपसरा मुझे स्वर्ग लोग के दर्शन कराने के लिए आ रही हो उसके बदन की चिकनाहट देखकर लगता था जैसे कारिगर ने यौवन की इस मूर्ती पर बड़ी तब्यत से रद्दा फेरा हो बदन में रत्ती भर भी कहीं ज़्यादा मास नहीं था लेकिन जहाँ होना चाहिए था वहाँ भरपूर था उस कातिल नर्स ने मुझे भी चल ली कर कामेरी आवाड में भरती करने के लिए उठाया तो मैं चूं भी नहीं कर पाया बड़ बदन में रत्ती भर भी कहीं ज्यादा मास नहीं था लेकिन जहां होना चाहिए था वहां भरपूर था उसके बदन की चिकनाहट देखकर लगता था जैसे कारिगर ने यौवन की इस मूर्ती पर बड़ी तब्यत से रंदा फेरा हो रामपुरिया चक्कु से भी ज़्यादा पैनी आखों ने हस्पताल के हर एक मरीज को कोमा में पहुँचा दिया था जहां से बाहर निकलना नामुम्किन था उन्हें टीबी या मलेरिया नहीं बलकि कामेरिया हुआ था जो सिर्फ नर्स के इंजेक्षन से ही ठीक हो सकता था उस कातिल नर्स ने मुझे भी चली कर कामेरिया वाज में भर्house करने के लिए उठाया तो मैं चूँम भी नहीं कर पाया कि वो नर्स मुझे इंजेक्षन के साथ साथ प्यार की दो टाबलिट दे कर हमेशा के लिए कामेरिया किलत लगा देगी और इस तरह से हुई नश्की होस्टाल में पहली स्वागराइब मखन भाई मखन भाई अरे लाजासां बाफू कैसे हैं चार अंडे अंडे मखन भाई चाचा नहीं दिखाई दे रहे बड़ देनों से अरे वो क्रिष्णा को साथ लेके तीरत ही आतरा पर गया है क्यों अरे क्रिष्णा की बेवी भाग गए थी ना बस उसने सरन्यास ले लिया इसलिए चाचा उसे लेकर गया है चेलिजे अरे बस अब तो खाली खाली सा हो गया है मज़ा ही नहीं आता बस वो बेर बस आप तो हम कि इसी से ही मन लगा कर रखते हैं अरे आप कहा पढ़ते होंगे ये घटिया चीजे नहीं नहीं मैं पढ़ता हूं कभी-कभी आप पढ़ते हैं हाँ अरे बस शकल से ही शरीफ देखते हैं मेरे मखन भई ऐसे कोई बात नहीं है वैसे एक बात बताऊं हाज तो ये सब लोग छुपके करते हैं एक दिन आएगा सब खुले में होगा देख ले ना ये लीडिया पढ़िया आप पढ़िया अक्रिया आप किसी को इसके बारे में बताईए गाने है मैं भावी को भी नी बताऊंगा आप अरे राज बेशरम सुरा जहादर वापस नालाइट बेशरम इसलिए स्कुल भीषते तुम्हें अरे भावी क्या हो गया क्यों डाट रहे बच्चे को अरे भावी क्यों मारोगी बच्चे को बच्चा अरे अरे तरह भावी को आप अरे अरे तो बुरी बात है बहुत बुरी बात है अरे तरह आप कुछ करो ना मैं हाँ वाप शुधार ओ मेरे बच्चे को हाँ मैं मैं सम्झाता हूं उसे तो पहर को तो आप खाली होते हो, उसको ट्यूशन पड़ा दो ना आप, हाँ मैं करता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ, हाँ आप करो, राजराम जी बहुत महरबानी होगी, सुदार दो मेरे बच्चे को बस, जी, और राजराम जी, ये सब ना सुरज के पापा को मत बताना, उ उनको पता चलेगा ना, तो इसकी टांगे तोड़ देंगे वो, हाँ बताओ ना कहां जा रहे हैं, मैंने का था ना मैं तुम्हें घुमाने लेके जाऊंगा, हडिमबा, नहीं, वो तो पीछे रह गया ना, वो वापस आते हुए चलेंगे सुनो, तुम यहां रुको, मैं दो मिनिट में आता हूँ, हाँ ठीक है भाई सब, वो वाली किताब है, वो वाली किताब जिसमें वो वाली कहानियों होती है शरवा के लगर, खुलके बोलो, मस्त कलंदर चाहिए मस्त कलंदर, नहीं नहीं, मस्त्राम गुजावा तंदूर है, मस्त्राम, यह बढ़ो मस्त कलंदर, बढ़िया है यह कौन से किताब है, यह तभी पड़ी नहीं है, एक एक पन्ना तंदूरी है क्या से लेग रहे है, यह तुम, मैंने तुम्हे मना किया था है, जाओ, जाओ, मैं आ रहा रहा हूँ, जाओ तंदूरी दे दू सुनो, उसके ओपर बैठके न, अपनी कुछ सेख लो यह क्या है, क्या है, मतलो, पैसे तो मुझे भी पता लेकिन ये तो कम है नहीं जिसना पनता उतना देर है मुटलब राजा राम जी आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि मस्त राम आजकल महार स्क्रीट में नहीं चलती है वो टाइम जया जब आपकी दूम थी अब ऐसी ओर किताबे दफ आ गई है उपर से डबल एक्स मैगजीन फोटो वाली और असल बात तो यह है कि आपकी कहानी में अब कोई दम नहीं रहा है विपीटी कहानी अब बलबाथ रहने दीजिए मैंने भी वो किताबे पड़ी हैं सेक्स डाल देने से ना कोई कहानी नहीं बन जाती है और डबल एक्से मैगजीन वो मोटी मोटी औरतों की तस्वीरे होती है उसमें उसे देखके कोई फीलिंग नहीं होती है सुषी शरके कि पंची है में सब्सुक्ति यूची मेरा इस अब करते के सबस्के काच्प नहीं होता है हो भी एब आज खे लिए और जाट रटेज और क्रम अव्टकरतु करें में तुम्झे है पता हुट आए पाता है पता है पता है अरे उसे का मौलने शांकर ले क्या मन की विलूचना नाम से एक उपर ने आसा है मन की विलूचना हमने तो पड़ा नहीं कुछ और उसके लावा मस्तराम मस्तराम वो श्लील किताब तुमने लिखे यह मैंने उसके लावा और भी नावल लिखे हैं कौन से जैसे की जाकते रहो और एक मैं और बहुत सारे हैं चोड़ो चोड़ो राजा राम हमाली भी मस्तराम वी लिखो सब मैं नावल चुपाना चाहता हूं मस्तराम ने तो फिर मन की विलूचना लिको सब्सक्राएश우 जुब कि क्रिल्चना राहता हूं मत्रश मетड़ इंडा और इंसे का सब मत्राम वार आप हूं है झाल झाल क्या हुआ स्कूटर नहीं है वो ठीक करने के लिए दिया है एक दू दिन में मिलेगा आप परिशान लग रहे हुआ कुछ हुआ क्या तुम जाओ मैं आता हूँ कुछ तो बात है कोई बात नहीं है बताओ ना अरे एक बार बोल दिया ना तुम्हें जाओ ना अरे भावी आप जी नमस्ते नमस्ते आईए अंदर आईए मुझे आपसे बात करनी थी अच्छा तो चाय तु पी लिजी आईए नहीं ठीक है बोलिये आजकर वो बहुत परिशान रहते कब घर आते चले जाते कुछ पता ही नहीं चलता आप क्यों ने बात करते उनसे आप तो दोस्त है उनके अरे आप भावी वो बड़ा आदमी हो गया है मैं तो बहुत दिन से उससे मिला ही नहीं सब कहते हैं कि अगर किताब छप रही है तो वो कहा है मतलब क्या मतलब समझ नहीं पाया मुझे खुद समझ मेनी आता कहीं कुछ गलत एक काम करता हूँ मैं बात करता हूँ उससे वैसे वो बहुत दिनों से मिला नहीं मुझसे खैर मैं आता हूँ भवी अभी पता नहीं जाने क्या हो गया बता क्यों बुलाया अभी तक नाराज है मुझसे नहीं ऐसे तो कोई बात नहीं है यार वो भावी मिली थी मुझे बोल रही थी तू बहुत लेट आता है कुछ बात करो तो चिलाता है क्या वात है नहीं बताना यार क्या लफला क्या है मैंने वो पबिशर के यहां काम छोड़ दिया क्यों छोड़ दिया बस ऐसे ही कुछ पंगा हो गया था क्या पंगा हो गया था बताना यार क्या पंगा हो गया था मैं वो मजा नहीं आ तो जो बैंक में मजा नहीं आ रहा था अब इदर मजा नहीं आ अब तु तुने बहुत सी कितावे लिख दी ना कहीं भी चले जाना दो मिम्मिट में छप जाएंगी एंगा पता नहीं कोई च्छापएगा या नहीं तू कुछ छुपा तू नहीं रहा मुझसे नहीं बता ना यार मैं तेरा दोस्तू यार कुछ भी दिखका तू पता हैं मिल रहा हूं मैं पब्लिशेर से कोई ना कोई तू छापी देगा हां हां छापेगा क्यों नहीं छापेगा एक एक पैक, थोड़ा थोड़ा, नहीं यार, मैं चलता हूं, यार तू इतना सीरियस क्यों है, मैं समझ में नहीं आ रहा, बस ऐसे यार, ज्यादा लोट दिमाग भी मतले, बूड़ा हो जाएगा जल्दी, तेरे से पहले नहीं होंगा, तो रुख जा फेर पीते, अरे नहीं मैं जा रहा हूं, अले ले ले, मेरी रानी बेटी, क्या हो गया, रो रही है, पता नहीं क्या हो गया इसे, भूख लगी हो गया इसे, आती हूं, सुनो, ये क्या है, वो सूरज के पुराने कपड़े है, कविता के लिए, क्यों, जरुर्यत होगी न, आती हूं, जरुर्यत होगी, न, आती हूं, जीजा जी, वो सारे के सारे नहीं राइटर ना, सब गधे के बच्चे निकले, स्कूल कॉलेज वो ऐसे बंदो रखे हैं, सब सालों को मस्तराम ही चाहिए, अब मस्तराम कहां से लेक्या हो? जीजा जी, अगर एक बात बोलूँ तो डाटा होगे तो नहीं, बेटा मैं तुझे प्यार से ही डाटता हूं, जीजा जी, वो मस्तराम वाला किस्ता न, तुपारास से स्टार्ट करतेते हैं, बातीर, तुम्हें लगता है कि वो अगर हमारे लिए लिखेगा? लिखेगा? अरे बहार आके बैठा है, दो गंटे से बाहर बढ़ा के रखा है मैंने, अगर पहले बताना चाहिए, जल चुल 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 अंदर वाना चाहिए था, राजा राम जी गले में हो, देखो, पुरानी बातों को भूल जाओ, और नई शुरुवात करते हैं, अपने अंदर के राइटर को जलाओ, बोलो को भीया बढ़ा सो लिया, अब कुछ काम करते हैं हम इनके, राजा राम जी, फिर से लिख डालो क कुछ मसालेदार, पैसे पैसे आप बताईए कितने चाहिए है, तेरी दिदी जायज मिलाई थी, पैसोती जी उतने ही मिलेंगे जितने पहले मिलते हैं, आपने कुछ कहा नहीं? मेरी कामनाओं की पतंग उडान भरने को आतुर थी बारिश बहुत तीज हो रही ना चल चलते हैं कुछ एक एक पैक हो जाए नहीं है तुझा मैं आता हूँ अरे चलना यार मैं आता हूँ कुछ काम है सो मैंने उसे टाल दिया वो रेनू के पास चला गया अभी खाने में क्या-क्या बनाया है माटिन बनाया है रोटी बनानी बागी है तो रोटी मैं सेंग देता हूँ चलो आप महेश ने जिस अंदास से रेनू को छुआ था मुझे एसास हो गया था कि कामनाओं की बारिश से वो भी पीडित था जैसे ही उसने योवनरस को चखा उसकी प्यास और ज्यादा भढ़क गई जिसे वो गुंदने को आतुर हो रहा था रेनू उसके इरादय भाप कई थी लेकिन वो अपनी कामना पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी इस धर से कि कहीं कोई आ न जाए लेकिन महेश के हाथ बे काबू खोड़े की तरह मुलायम रेत के टीलो पर अनियंतरित दोड़ रही थे और आखिरकार रेनू की कामना के आगे उसका डर हार गया अब वो भी महेश का भरपूर साथ दे रही थी और किचन के अंदर चल रहे तुफान की अवाजों ने मेरे अंदर के तुफान को और भड़का दिया था और उस तुफान में अचानक यौवन की एक मूरती मेरे सामने आकर खड़ी हो गई यह मूरती और कोई नहीं सवीता भावी थी बारिश में भीगे उसके बदन के उतार सड़ाब देख कर लगता था जैसे संगे मरमर से बने दो गुमबद बारिश में भीग कर और ज़्यादा खिल उठे हो जैसे ही उसने मुझे छुआ मेरी कामनाओ की चिमनियों से धुआ निकलने लगा किचन के अंदर का तूफान पूरे उफान पर था और अब एक तूफान यहां भी भड़क चुका था और तूफान शान्थ हुआ तो बारिश के कुछ बोंदों की टप टप की आवाजें आ रही थी बारिश है बार दूफान पर प्रश प्रब्साइब यहां लगा दूब गर यहां लगाजेशन प्रभवाज की आवाजें लगाजाख प्रवाजें डिकलने लगाजें रहीं प्रभवाजें लगाजें अब आए नब वापस हमारे मस्तराम माकसम जो बात आप में है ना वो किसी में नहीं है यह देखे पहले आप क्या है यह किताबों में बिकता सेक्स लो जी मस्तराम जी अब तो अखबार में भी हमारे चर्टे होने लगे हैं जीजा जी इतना मत्खुश होई है यह साले अकबार वाले यह सब अगर सरकार के नजर में ले आए ना तो बंद कराने में दो मुनेदी लगाई है बता रहूं आको बात तो कोई और चापेगा जैसे मैं नहीं लिखूँगा तो कोई और लिखेगा है ना राजा राम जी आपके आने से ऑफिस में रौनक सी हो गई है सुनो अख़बार के ऐसे वेसी कोई बात नहीं है देखो जैसा प्रोई जी आपने मुला रहा कि एक हफ़ते में पैसे मिल जाएंगे राजा राम, नौवल हिटो ने दो, इधर भी पैसे, इधर भी पैसे, पैसे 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 क्या कहते हूँ? बहुत ही प्यारा नाम है, भार्ती तुभार पास है कुछ पैसे? ये जी उतने नहीं है, ठीक है मैं देखता हूँ तो लो, रखो बच्ची पैदा हुई है, खुशी मनाओ राजा राम, पैसे आएंगे, चिंता मत करो आरे राजा राम, चिंता मत किया करो मेरे होते हुए, ठीक है, चलो, बढ़िया सा लिगो, कलम चलाओ हाँ क्यों भाती, इसका तो कुछ वो अजीब लग रहा है नमस्कार अंकल जी, नमस्कार, वो प्रोहित पुब्लिकेशन से मिलना था मुझे, हाँ, तो बोलिए, क्यों, क्या गाम मैं, अखवार्ष हो गया, नहीं, मैं अखवार्ष नहीं हूँ, मैं तो उनके फायदे के लिए आया था, अरे भारती हम बात कर रहे हैं न, तुम चुप रहे हैं, हाँ, मित्र हैं मारे, अरे मुझे तो अखवार्ष से तुम लग रहे हो, चुप रहो तुम, बात कर रहे हैं न हम, हाँ जी बोलिए, कह रहा था आप से मिलने, मैं भी राइटर हूँ, राइटर हैं तो आपने आज तक कुछ लिखा है, अभी तो नहीं, कोशिस है और उनका लिखावा कुछ पढ़ा है, हाँ, वो पढ़ा ना, मन की विलोचना, देखो मन की विलोचना ने ही पूरी आलोचना कर रखी है, कुछ निची ऐसा, ठीक है, नहीं, और भी तो लिखा है ना, उनने, पढ़ा आपने, हाँ, हाँ, कई कहानी हों तो मेरा भी साजिश यहीं से इर्दिगर्द मिल जाती है कहानिया अच्छा देखो यह राजा राम ने जो अभी लेटेस्ट लिखा है कुछ वैसा सा लिख लाओ लेटेस्ट अभी पढ़ा नहीं मैंने तो मैं चाहरा हूँ अगर आपके पास हो तो दे दो नहीं नहीं ऐसा करो किसी भी बुक स्टॉल पर चले जाओ बोलना मस्तराम चाहिए खट न मिल जाएगी अच्छा मस्तराम हाँ थोड़ा पैसा खर्च करो पैसे कामना चाहते हो तो हाँ है यो मामा जी बांजा तरक्की पर है साब देवी मा की किरपा है मखल सेंग जी क्या है कि आप सरकारी नौकरी के साथ साथ अगर यह चलता रहता तो तब ठीक है क्या मामा आपी लालत करते हो अच्छा राजाराम बाबू हमें आपसे बात कहने है किताब तो आप मंगवायनी दिली से तो आज आप अपनी चार लाइने पढ़ा दो हमें जी वाना दो थोड़ा मुश्कील और अरे अरे क्या ग्रहा है अरे सब यहां पने हैं कौन सा अपन अच्छपद एरा बता कौन सो अपन्यास क्या नाम है उपन्यास का अरे बता ना यहीं बता बोल कौन सी कहानी कुछ होगी ना जिंदिकी के बारे में कहानी क्या हुआ भाईया शरम नहीं आती तुछे हम लोगों के रिष्टे को बेंच दिया तुने तुम अंदर जाओ बता बता यह लिखता है यह यह गृंथ महान गिरंफ है यह रदे क्या लिखायös और अबimento पढ़ाये मुझे आप मत पड़ो भाभी हम जैसे तुछटुलों के लिए नहीं है इन जैसे इनमान लोगों के लिए यह गृंथ तुम जैसे सब्चलों के साथ काम में करना तुम जै अब क्या बताएं इसी से पुछो मामा जी क्या हो रहा बाई कुछ समझ में पढ़ने वीजे मुझे पढ़ो पढ़ा ना चौट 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 कि बहुँ इलर दो देखाओ मुझे बरसात की काली घनी अंधेरी रात में महेश की कामुक नजर रेनों की गठिले बन वह भाजे तू तो कह रहा था तू नॉबल लिखता है यह लिखता है तू अ यहीं सिकाया था मेरे तूझे ए इसलिए कराया था है हमें हिंदी में अ तरा और भर चलो है ना तरा चलो है ख़ट और लिक पचाश साथ और भी रिष्टे हैं तेरे एर्द गिर्थ सबको बेंच डाल बेंच डाल सबको खट खट झाल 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 राजराम यही तो है मसाला जुन्दगी का राजराम वो मस्तराम है क्या एक दे दो उसने कहा किसना मजा रहा है एक मस्तराम एक मस्तराम रहा है